हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? मैं शुभम पुरोहित, आपका Geography एजुकेटर, स्वागत करता हूं आपके favourite YouTube channel Magnet Brains पर। Magnet Brains जो कि फेमस है पूरे इंडिया में क्वालिटी कंटेंट सिस्टमेटिकली प्रोवाइड करने के लिए, जहां पर आपको किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्व तक की सभी कक्षाएं मिलती हैं इंग्लिश मीडियम में, और छठवीं से लेकर बारहवीं तक हम आपको प्रोवाइड करते हैं हिंदी माध्यम में सभी कक्षाएं। साथ ही साथ अगर आप ई नोट्स और ई बुक्स चाहते हैं तो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। हम लोग कक्षा ग्यारहवीं की बुक भारत का भौतिक पर्यावरण, इस बुक को पढ़ रहे थे। इस बुक का जो थर्ड चैप्टर है जिसका नाम क्या है, अपवाह तंत्र, इस चैप्टर को हम लोगों ने स्टार्ट कर दिया था। इस चैप्टर में हम लोगों ने पढ़ चुके हैं कि नदी द्रोणी क्या होती है, अपवाह क्षेत्र या जलग्रहण क्षेत्र यानी कैचमेंट एरिया किसको बोलते हैं, और नदियों को हम किस तरीके से विभाजित कर सकते हैं। दरअसल पूरे भारत की नदियों को हम लोग दो तरीके से डिवाइड कर सकते हैं या विभाजित जो है हम लोग किया जा सकता है। एक हम लोगों ने देखा था कि हिमालय तंत्र की नदियां, और दूसरा जो डिवीजन हम लोगों ने पढ़ा था वो पढ़ा था प्रायद्वीपीय भारत की नदियां। एक बार मैं आप लोगों को बता दे रहा हूं फिर से कि जिस तरीके से डिवीजन हम लोगों ने पढ़े थे, एक कुछ नदियां होती हैं जो हिमालय पर्वत से निकलती हैं और हिमालय पर्वत की नदियों का डिवीजन एक डिवीजन हम लोगों ने पढ़ा था, और कुछ नदियां होती हैं जो प्रायद्वीपीय भारत में बहती हैं। प्रायद्वीप हम लोगों को बहुत अच्छे से पता है। तो आज के इस डिवीजन में या आज की इस वीडियो में हम लोगों को पढ़ना है हिमालयी अपवाह के बारे में, मतलब हिमालय से जो नदियां निकलती हैं उन नदियों के बारे में आज के समय में हम लोगों को पढ़ना है, आज की इस वीडियो के बारे में हम लोगों को समझना है। क्या देखते हैं हम लोग क्या लिखा हुआ है कि हिमालयी अपवाह तंत्र भूगर्भिक इतिहास के एक लंबे दौर से विकसित हुआ है। इसमें गंगा, सिंधु, ब्रह्मपुत्र, ब्रह्मपुत्र नदी द्रोणियां शामिल हैं। यहाँ की नदियां बारहमासी हैं क्योंकि ये बर्फ पिघलने और वर्षण दोनों पर निर्भर है। देखिए पूरी लाइन को मैं एक बार आप लोगों को बता देता हूं शॉर्ट में कि क्या समझाया गया है इस लाइन में। देखिए हिमालयी अपवाह तंत्र जो है, जैसे कि मैं भारत या इस तरीके से मैप अगर मैं भारत का बनाऊं और हिमालय पर्वत से जो नदियां निकलती हैं, हिमालय पर्वत से जो भी नदियां निकलती हैं, ये जो नदियां हैं वो लंबे भूगर्भिक इतिहास का पर, जो है यहाँ पर प्रमाण है। ये देखा गया है, हम लोगों ने पढ़ा था कि इसके पहले वाले चैप्टर में कि इंडियन प्लेट यूरेशियन प्लेट से टकरा रही है, टकराने के फलस्वरूप एक संरचना उभरी हुई है, उस संरचना का नाम क्या है, हिमालय पर्वत। इस हिमालय पर्वत से बहुत सी नदियां जैसे कि सिंधु, गंगा, ब्रह्मपुत्र, इन नदियों की उत्पत्ति हुई है। तो लंबे भूगर्भिक हलचल जो है इन नदियों की उत्पत्ति के पीछे जो है मेन कारण है। अब हिमालय पर्वत में क्या है, ग्लेशियर है, बर्फ साल भर जमी रहती है। साल भर बर्फ जमी होने के कारण साल भर बर्फ का पिघलना भी लगा रहता है, और साल भर जब बर्फ पिघलती है तो उनकी नदियों में पानी, मतलब इन यहाँ हिमालय पर्वत से जो भी नदियां निकलती हैं उन नदियों में पानी जो है वो साल भर बना रहता है। साल भर बहने वाली नदियों को सदा नीरा या फिर पेरिनियल पेरिनियल जो रिवर है वो कहा जाता है। और यही बात यहां पर लिखी हुई है, देख लीजिए। यहां की नदियां बारह मासी हैं, मतलब बारह मास बारह महीने बहती हैं, क्योंकि ये नदियां बर्फ पिघलने और वर्षण दोनों पर निर्भर करती हैं। मतलब इन नदियों में पानी एक तो बर्फ पिघलने के कारण, क्योंकि ग्लेशियर से निकल रही हैं तो बर्फ पिघलने के कारण पानी तो है ही है, साथ ही साथ जब मानसून आता है तो मानसून के समय भी इन नदियों में पानी भरा जाता है। ये नदियां गहरे महाखड्डों से गुजरती हैं जो हिमालय के उत्थान के साथ अपरदन क्रिया द्वारा निर्मित है। देखिए अब अब मैं आप लोगों को बता देता हूं खड्डे क्या होते हैं। जैसे कि आप बड़े बड़े पर्वत यदि आप लोग बनाएंगे तो बड़े बड़े पर्वतों के बीच में जो है गैप कई बार जो है बन जाते हैं। या फिर आप इसको जो है इस तरीके से समझ सकते हैं कि अगर कोई नदी बहती है, अगर कोई नदी हिमालय पर्वत से बह रही है तो बहने के कारण उसकी स्पीड बहुत ज़्यादा होती है। ऑब्वियसली अगर नदी की स्पीड बहुत ज़्यादा होगी तो अपरदन यानी कटाव भी बहुत ज़्यादा होगा। अगर वो कटाव लंबवत दिशा में हुआ, अगर वो कटाव लंबवत दिशा में हुआ तो वो वी आकार की घाटी वो नदी बना लेती है। आप लोगों ने देखा होगा कि अगर चट्टान मुलायम है तो नदियां जो है वो गहरे कटाव कर देती हैं। इस तरीके से अगर कटाव हम लोगों को देखने को मिलते हैं तो इस संरचना को बोला जाता है वी आकार की घाटियां। क्या बोलेंगे? वी आकार की घाटियां। लेकिन अगर ये घाटियां अगर ये घाटियां जो हैं वो चौड़ी हो गई, मतलब इस घाटी का आकार जो है अगर बड़ा हो गया, मतलब खड्डा जो है अगर बड़ा हो गया, तो इस खड्डे को हम लोग बोलेंगे महाखड्ड, जिसको हम लोग गॉर्ज भी बोल सकते हैं। यहाँ पर चित्र के माध्यम से आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आएगा गॉर्ज। ये देखिए खड़ी ढलान होती है और उसके बीच से जो है नदियों का जो है आवागमन या नदियों का जो अपवाह है वो बना रहता है। तो उम्मीद करता हूं आप लोगों को महाखड्ड या गॉर्ज जो है वो बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो ये नदियां गहरे महाखड्डों से गुजरती हैं जो हिमालय के उत्थान के साथ अपरदन क्रिया द्वारा बने हैं। मैंने आप लोगों को बता दिया कि हिमालय की हिमालय से जो नदियां निकलती हैं उनकी स्पीड बहुत ज्यादा होती है। स्पीड बहुत ज्यादा होती है तो अगर वो कटाव करती हैं, छोटे कटाव हुए तो बी आकार की घाटियां, और समय तक बहुत लंबे समय तक अगर कटाव जारी रहता है तो बड़े बड़े महाखड्ड बन जाते हैं जिनको हम लोग बोलते हैं गॉर्ज। और यहां पर गॉर्ज की संरचना या आ, आ, चित्र जो है आप लोग देख सकते हैं। महाखड्डों के अतिरिक्त ये नदियां अपने पर्वतीय मार्ग मार्ग में वी आकार की घाटियां, शिप्रिकाएं और जलप्रपात भी बनाते हैं। वी आकार की घाटियां मैं आप लोगों को बता चुका हूं। शिप्रिकाएं क्या होता है कि जैसे आप लोगों ने सीढ़ी देखी होगी, सीढ़ी इस तरीके की पहाड़ में स्थलाकृति बन जाती है जिसमें ऊपर से पानी जो है वो बहकर आता है। ऐसी स्थलाकृति को बोला जाता है शिप्रिकाएं। छोटा सा चित्र यहां पर देखिए, छोटी छोटी स्टेप्स आप लोगों को देखने को मिल रही हैं। ऊपर अलग स्टेप है, नीचे जो है वो अलग स्टेप है। इनको बोला जाता है शिप्रिकाएं, इंग्लिश में बोलेंगे रैपिड्स। और जलप्रपात तो आप लोगों को माल, मालूम ही है, वाटरफॉल्स। जब ये मैदानों में प्रवेश करती हैं तो निक्षेपात्मक स्थलाकृतियां जैसे समतल घाटियों, गोखुर झीलों, बाढ़कृत मैदान, गुम्फित वाहिकाओं और नदी के मुहाने पर डेल्टा का निर्माण करती हैं। अब देखिए ये जो स्थलाकृति बनी कौन सी, शिप्रिका। इसके पहले हम लोगों ने पढ़ा वी आकार की घाटी गॉर्ज। ये जो स्थलाकृतियां वो पहाड़ों पर बनती है। देखिए ऊपर पीछे आपको पहाड़ भी दिखाई दे रहे होंगे। ये जो स्थलाकृतियां हम लोगों ने पढ़ी, एक ये और दूसरी ये वाली, ये स्थलाकृतियां जनरली पहाड़ों पर देखने को मिलती है। लेकिन जब अगर नदी मैदानों में प्रवेश करती है तो मैदानों में जब कोई नदी प्रवेश करती है तो वो निक्षेपात्मक स्थलाकृतियों का निर्माण करती है। निक्षेप का मतलब होता है कचरा। अगर कचरा कहीं पर जमा हो जाता है तो उसको बोलते हैं निक्षेप, ठीक है। तो वो जो स्थलाकृतियां हैं वो कौन सी हैं? गोखुर झीलें, बाढ़कृत मैदान, गुम्फित वाहिकाएं।
ठीक है। और यदि वो मुहाने पर, मुहाना किसको बोलते हैं, जब कोई नदी समुद्र से मिलती है तो उसको मुहाना बोलते हैं। वहां पर कौन सी स्थलाकृति का निर्माण होता है, डेल्टा। डेल्टा हम लोगों को पता है, अगर मुहाने पर कचरा इकट्ठा होता है तो उस स्थलाकृति को बोला जाता है डेल्टा। गोखुर झीलें, मान लीजिए कोई नदी जो है इस तरीके से सर्पिलाकार वे में बह रही है, ये नदी मैंने बनाई है, अगर कोई नदी इस तरीके से सर्पिलाकार नदी उसमें तरीके से बह रही है, अब ये नदी कुछ समय बाद जब समय बीत जाता है और ये नदी डिसाइड करती है कि यार मुझे इस तरीके से नहीं बहना है, मुझे क्या है सीधा बहना है। अगर कोई नदी ये डिसाइड करती है मुझे सीधा बहना है, डिसाइड करती है, कहने का मतलब ये है अगर मार्ग में कोई अवरोध उत्पन्न हो जाता है तो नदी सीधी बहने लगती है, तो ये वाला हिस्सा जो है वो अलग हो जाता है। ये वाला हिस्सा अलग होगा तो ये गाय के पैरों की तरह, खुर की तरह दिखाई देने लगता है और इस संरचना को हम लोग बोलेंगे गोखुर झील। और बाढ़कृत मैदान मतलब बाढ़ के समय जो मैदान को मैदान का निर्माण हुआ उसको हम लोग बाढ़कृत मैदान बोलते हैं। हिमालयी क्षेत्र में इन नदियों का रास्ता टेढ़ा मेढ़ा है, क्योंकि नदियां क्यों हैं, वो पहाड़ से निकलती हैं, पहाड़ कोई समतल मैदान की तरह सीधे तो होते नहीं हैं, परंतु मैदानी क्षेत्रों में इनमें सर्पिलाकार बहने की प्रवृत्ति पाई जाती है और अपना रास्ता बदलती रहती है। देखिए पहाड़ों में बहने के वाली जो नदियां होती हैं उनके पास बहुत ज़्यादा रास्ता नहीं होता इधर उधर फैलने का कारण, फैलने का, क्योंकि नदियां क्यों हैं वो ढलानों में बहती है। मान लीजिए कोई पहाड़ है, ये मैंने पहाड़ बनाया, अब नदी तो ऑब्वियसली यहाँ से नीचे ही बहेगी ना, उसके सामने वापस फैलने का रास्ता नहीं है। लेकिन जब ये नदियां जो होती हैं वो मैदानी भागों में प्रवेश करती हैं ना, मैदानी भागों में प्रवेश करती है तो इनकी स्पीड कम हो जाती है, स्पीड कम हो जाती है तो नदियाँ आराम से घूमती हुई झूमती हुई जो है आगे बढ़ती हैं, इसलिए इनका जो पाथ है ना इस तरीके से सर्पिलाकार हो जाता है। इस तरीके से पहाड़ों में ये वाला स्कोप नहीं होता क्योंकि ढाल ढलान होती है, ढलानों में नदियों का पानी नदियों को जो है सीधा बहने पर मजबूर करता है। तो उम्मीद करता हूं ये वाली स्लाइड जिसमें ये बी आकार की घाटियां, गॉर्ज क्या होता है, शिप्रिकाएं क्या होती हैं, जलप्रपात क्या होते हैं, गोखुर झीलें क्या होती हैं, बाढ़कृत मैदान क्या होते हैं, ये आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आ गए होंगे। कोसी नदी जिसे बिहार का शोक कहते हैं अपना मार्ग बदलने के लिए कुख्यात रही है। अभी हम लोगों ने क्या पढ़ा कि समतल मैदानों में नदियां क्या है अपना मार्ग बदलती हैं। इसी तरीके से एक नदी जो कि बिहार में बहती है जिसका नाम क्या है कोसी नदी, ये नदी अपना मार्ग इतनी बार बदलती है कि इसको बोला जाता है बिहार का शोक, सौरो ऑफ बिहार। नदी अगर अपना मार्ग बदलेगी तो भैया नदी अगर अपना मार्ग बदलेगी तो ऑब्वियसली जहां पर जाएगी वहां पर बाढ़ लाएगी, बाढ़ लाएगी तो नुकसान होगा। तो कोसी नदी में क्या है बाढ़ कई बार आती रहती है, तो जब बाढ़ आती है ना तो नदी अपना मार्ग बदलती है, तो मार्ग बदलने की राह में जो जो मकान आते हैं, जो जो खेत आते हैं, जो भी संरचनाएं आती हैं, ऑब्वियसली उनको नुकसान तो होगा ही। इसीलिए कोसी नदी को बिहार का शोक बोला जाता है। शौक नहीं, शोक। शोक मतलब होता है सौर, दुख, क्योंकि नुकसान होता है तो लोगों को दुख यानी लोगों को बहुत सारी चीजें जो है खोनी पड़ती हैं। यह नदी पर्वतों के ऊपरी हिस्सों से भारी मात्रा में अवसाद लाकर मैदानी भागों में जमा करती है, इससे नदी मार्ग अवरुद्ध हो जाता है, वह परिणाम स्वरूप नदी अपना मार्ग बदल देती है। भाई कोसी नदी क्या है अपने साथ बहुत सारा कचरा लाती है, कचरा लाती है तो ये कचरा मार्ग में क्या होता है इकट्ठा होता जाता है, ये मार्ग में अगर कचरा इकट्ठा हो गया तो ये नदी अब यहाँ से बहने की बजाय क्या होगी, ऐसे बहने लगेगी। जब ये नदी ऐसी बहेगी तो यहाँ पर बाढ़ आएगी और यहाँ पर जो संरचना है वो सूख जाएगी। तो ये जो संरचना, ये जो नदी अपना मार्ग बदल रही है ना, इस मार्ग बदलने के कारण बहुत सारे लोगों को, बहुत जनसंख्या को, बहुत संरचना को बहुत ज़्यादा नुकसान जो है वो देखा देखने को पड़ता है। ये देखिए मैंने मैप जो है यहाँ पर ला बना दिया है। ये कोसी रिवर हम लोगों ने बनाई है, कोसी बिहार में जो है कोसी रिवर पड़ती है। तो ये कोसी नदी और सम, किस तरीके से अपना मार्ग बदलती है, ये सब चीज़ें आप लोगों को उम्मीद करता हूँ समझ में आ गई होंगी। इसी तरीके से मैग्नेट ब्रेन्स आप लोगों के लिए CBSE board, Delhi board, Bihar board, UP board और एमपी बोर्ड, राजस्थान बोर्ड में क्लासेस लेकर आया है। हम लोग वैदिक मैथ्स क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश की क्लासेस भी आप लोगों के लिए चलाते हैं। W W W dot magnet brains dot com ये हमारी ऑफिशियल वेबसाइट है जिसका इंटरफेस कुछ इस तरीके का दिखाई देता है। आप लोगों को वीडियो को लाइक करना है, अगर कोई कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आता है तो कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर सकते हैं। मैं जब लाइव सेशन लूंगा या फिर एक डाउट सेशन में आप लोगों के सारे डाउट्स जो है वो क्लियर कर दिए जाएंगे। आपको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ये वीडियो शेयर करना है जिससे कि हम लोगों को जो है मोटिवेशन मिल सके। आप लोग डे टू डे अपडेट्स के लिए हम लोगों के सोशल मीडिया चैनल्स जो मैग्नेट ब्रेन्स का ऑफिशियल सोशल मीडिया चैनल्स हैं उनको फॉलो कर सकते हैं, जो कि YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp channel है। इनका सब्सक्रिप्शन या सब्सक्राइब इन चैनल्स को आप लोगों को करना है। अगर आप लोगों को ई नोट्स और ई बुक्स की रिक्वायरमेंट है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर आप लोग उनकी एक्सेस कर सकते हैं। आज की इस वीडियो वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you so much.